नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ प्रेरणा मिश्रा। मध्य प्रदेश में आज से Air Ambulance की शुरुआत होगी। थोड़ी देर में सीएम डॉक्टर mohan yadav इसकी शुरुआत करेंगे। उज्जैन में CM mohan yadav शुभारंभ करेंगे। इमरजेंसी में अस्पताल पहुंचाने में मरीजों को मदद होगी। Air ambulance में इमरजेंसी सेवाएं रहेंगी। एम्बुलेंस में सभी हाईटेक मशीनें भी उपलब्ध रहेंगी। तो ये बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं, जहां Air Ambulance की मध्य प्रदेश में शुरुआत होने जा रही है। थोड़ी देर में CM mohan yadav इसकी शुरुआत करेंगे। उज्जैन में CM mohan yadav इसका शुभारंभ करेंगे। इमरजेंसी में अस्पताल पहुंचाने में मदद होगी। Air ambulance में इमरजेंसी सेवाएं रहेंगी। एम्बुलेंस में सभी हाईटेक सेवाएं उपलब्ध रहेंगी। तो CM mohan yadav आज मध्य प्रदेश वासियों को बड़ी सौगात देने जा रहे हैं। थोड़ी देर में Air Ambulance का शुभारंभ CM mohan yadav करेंगे। उज्जैन से इसका शुभारंभ किया जाएगा और मरीजों को एक बड़ी राहत इससे मिलेगी। तो उज्जैन से CM mohan yadav इसका शुभारंभ करेंगे। Air Ambulance की शुरुआत मध्य प्रदेश में की जाएगी। थोड़ी देर में इसकी सौगात मध्य प्रदेश वासियों को मिल जाएगी। CM mohan yadav इस इमरजेंसी सेवा की शुरुआत करने जा रहे हैं और इससे इमरजेंसी में मरीजों को अस्पताल पहुंचाने में बड़ी सुविधा मिलेगी। इसी के साथ अन्य सुविधाओं से लैस ये Air Ambulance होगी। और ज्यादा जानकारी लेंगे प्रमोद शर्मा, हमारे संवाददाता इस वक्त सीधे हमारे साथ जुड़ गए हैं। प्रमोद, एक बड़ी सौगात और बड़ी सुविधा मध्य प्रदेश वासियों को मिलने जा रही है Air Ambulance के माध्यम से।
एग्जैक्टली, प्रेरणा, देखिए कई बार ये देखने को मिला है कि यदि किसी मरीज को बेहतर स्वास्थ्य इलाज के लिए, स्वास्थ्य लाभ के लिए यदि बाहर भेजना है किसी अच्छे हॉस्पिटल, तो अमूमन होता क्या था कि बड़ी मो, मोटी रकम लोगों को देखिए पे करनी होती थी और पहले से बुकिंग होती थी Air Ambulance की, इसके बाद उन्हें ये सेवा मिल पाती थी और कई बार लोगों की जान भी चली जाती थी। अब इस कठिनाई से कम से कम लोग नहीं जूझेंगे और मध्य प्रदेश के पास, मध्य प्रदेश सरकार के पास खुद की Air Ambulance होंगी। ये सरकार ने, मध्य प्रदेश की डॉक्टर mohan yadav की सरकार ने फैसला लिया है।
जी
आज से इसकी बड़ी सौगात मिलने वाली है। डॉक्टर mohan yadav कुछ देर में मध्य प्रदेश को Air Ambulance की सौगात देंगे। इससे पहले मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav ऐलान कर चुके हैं। कई बार ये देखा है और कि Air Ambulance के लिए देखिए जब तीन से चार लाख रुपए का खर्च होता है, ज़्यादा भी हो जाता है कई बार। कई बार ये एयर, एयर, Air Ambulance मिल ही नहीं पाती है और कई बार तो ऐसा होता है कि जो आर्थिक कमजोर वर्ग के मरीज।
हम्म बिल्कुल।
निश्चित रूप से उनको ये सुविधा नहीं मिल पाती है जो आर्थिक रूप से कमजोर मरीज होते हैं, लेकिन अब जो Air Ambulance है, इमरजेंसी में मरीजों के लिए सहूलियत होगी इस Air Ambulance से। और थोड़ी देर में सीएम डॉक्टर mohan yadav इसकी शुरुआत करेंगे। इसमें तमाम वो सुविधाएं होंगी कि इमरजेंसी केस अगर है तो मरीज को सुविधाएं जल्द से जल्द उपलब्ध कराई जा सकें। एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल पहुंचाने में भी मददगार होगी Air Ambulance. ऑर्गन ट्रांसपोर्टेशन जैसी जो चीजें हैं वो इसके माध्यम से और सुगम हो सकेंगी, रिमोट एरिया में मदद पहुंच सकेगी, इमरजेंसी में अस्पताल पहुंचाने में मरीजों को सहूलियत रहेगी।